स्वागत है आपका, गंगा प्राइम देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ आस्था कौशिक। और गंगा प्राइम की शुरुआत करते हैं हम मौसम के बदले हुए मिजाज से। अब से थोड़ी देर पहले दिल्ली एन सी आर में तेज आंधी के साथ जोरदार बारिश हुई है और जिसके बाद तापमान में गिरावट आने से लोगों ने भीषण गर्मी और उमस से थोड़ी राहत महसूस की है। लेकिन बारिश के साथ तेज आंधी की वजह से ये राहत नोएडा में आफत की तरह दिखाई, क्योंकि तेज हवाओं से नोएडा में कई जगहों पर सड़क किनारे लगे हुए होर्डिंग्स गिर गए, जिसके कारण यातायात बाधित हो गया। क्योंकि सड़क के दोनों किनारों पर लगे जिन खंभों पर होर्डिंग्स थे वो खंभे भी आंधी में उखड़ गए, जिसके कारण नोएडा से दिल्ली को जोड़ने वाला मार्ग थोड़ी देर के लिए बाधित हो गया। तो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, एक तरफ मौसम के बदले हुए मिजाज के कारण तपिश कमी हुई तो दूसरी तरफ एक बड़ा हादसा होते होते बच गया। काफी देर तक ट्रैफिक बाधित रहा। दिल्ली नोएडा के बीच का ये रास्ता है जहां सड़क किनारे लगे हुए होर्डिंग्स गिर पड़े। कारण ये कि जिन खंभों पर ये होर्डिंग्स लगे थे, तेज आंधी और तूफानी हवाओं ने उन खंभों तक को उखाड़ दिया, जिसके कारण ये होर्डिंग नीचे गिर गए। तो दो तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। मौसम का मिजाज बदला है, तेज आंधी आई है, उसके साथ बारिश हुई है, जिसके कारण तापमान में गिरावट आई। लोगों ने तपती गर्मी से राहत महसूस की, लेकिन दूसरी तरफ इस राहत के बीच आफत की भी ये तस्वीर निकलकर सामने आई, जहां पर खंबे और होर्डिंग्स गिर पड़े। आगे बढ़ते हैं, अयोध्या में बरसों से भगवान राम के भव्य मंदिर को लेकर भक्तों का इंतजार अब जल्दी खत्म होने वाला है। राम जन्मभूमि परिसर में जमीन का समतलीकरण का काम पूरा हो चुका है और अब जल्द ही मंदिर की नींव भी पड़ने वाली है, जिसका शिलान्यास करने के लिए खुद प्रधानमंत्री मोदी अयोध्या आ सकते हैं। पी एम को शिलान्यास का न्योता भेजा जा चुका है और ट्रस्ट के पदाधिकारी खुद प्रधानमंत्री को निमंत्रण देने के लिए मुलाकात करने वाले हैं।
मनसो जातश्चक्षोः सूर्यो अजायत, श्रोत्राद्वायुः प्राणसमुखादग्निरजायत, नाभ्या आसीदन्तरिक्षगुं शीर्ष्णो द्यौः समवर्धत, पद्भ्यां भूमिर्दिशः श्रोत्रा तथा लोका अकल्पयन्, तत्पुरुषेण हविषा देवाज्यमतन्वत, वसन्तोऽस्यासीराज्यं ग्रीष्मैर्महासरथभिः सप्तस्यासन् परिधान।
मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम की जन्मस्थली अयोध्या में उनके जन्म स्थान पर भव्य मंदिर की प्रतीक्षा की घड़ी अब खत्म होने वाली है।
अगले महीने यानी जुलाई में दो तारीख को अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का शिलान्यास किया जा सकता है। सूत्रों की माने तो मंदिर का शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे, जिसके लिए उन्हें मंदिर ट्रस्ट की तरफ से निमंत्रण भेजा जा चुका है और प्रधानमंत्री ने शिलान्यास का निमंत्रण स्वीकार भी कर लिया है। हालांकि शिलान्यास की तारीख का औपचारिक ऐलान होना अभी बाकी है।
बहुत अच्छी बात है। बहुत दिनों से अयोध्या वासियों को ये प्रतीक्षा रही कि हमारे प्रधानमंत्री जी अयोध्या आवें, लेकिन किसी कारणवश वो नहीं आ पाए। अब की जो विशेष सूत्रों से जो सूचना मिली है, जो हमारे ट्रस्ट के लोगों ने उनसे संपर्क किया है, दो जुलाई को उन्होंने समय अयोध्या आने को दिया है और शिलान्यास करने के लिए, जिससे कि भव्य दिव्य मंदिर का निर्माण हो सके। तो भव्य दिव्य मंदिर के निर्माण में जो शिला शिला न्यास करने के उन्होंने स्वीकृति दी है, इसके लिए हम प्रधानमंत्री को धन्यवाद देते हैं।
वहीं आज अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नृत्य गोपाल दास के उत्तराधिकारी महंत कमल नयन दास ने राम जन्मभूमि परिसर में मौजूद भगवान शशांक शेखर शिवलिंग का रुद्राभिषेक किया और ईश्वर से राम मंदिर निर्माण की सभी बाधाएं दूर करने की मनोकामना की।
अजायत नाभ्या आसीदन्तरिक्षगुं शीर्ष्णो द्यौः समवर्धत पद्भ्यां भूमिर्दिशः श्रोत्रा तथा लोका अकल्पयन्न तत्पुरुषेण अभिघाते वाज्यमतन्वत वसन्तोऽस्यासीराज्यं ग्रीष्मैर्महासरथवि।
हम रामलला के दर्शन करने के लिए गए थे। कुबेर टीला पर गए, भगवान शिव जी वहाँ दिखाई पड़े। पुराना मंदिर जीर्ण शीर्ण अवस्था में गिरा हुआ, तो हमारी इच्छा हुई भगवान शिव जी का अभिषेक किया जाए। दिन निश्चित हुआ तो आज अभिषेक के लिए सारी तैयारी भगवान शशांक शेखर शिव का।
इसके पहले लॉकडाउन में मिली रियायतों के बाद बीस अप्रैल से शुरू राम जन्मभूमि परिसर के समतलीकरण का काम पूरा किया जा चुका है और अब राम मंदिर की नींव की खुदाई की तैयारियां भी तेज हो गई हैं, ताकि अब बिना समय गंवाए जल्द से जल्द मंदिर निर्माण का काम शुरू किया जा सके। अयोध्या से ABP Ganga के लिए ऋषि गुप्ता की रिपोर्ट।
और अब एक बड़ी खबर, समाजवादी पार्टी ने Uttar Pradesh के नौ जिलों में पार्टी के जिलाध्यक्षों की नियुक्ति की है। नौ जिलों में सपा के नए जिलाध्यक्ष जो हैं अब वो बनाए गए हैं। कौन कौन से वो जिले हैं? बहराइच से रामहर्ष यादव, इसके अलावा फैजाबाद की बात करें तो यहां से गंगा सिंह को जिलाध्यक्ष बनाया गया है। कानपुर देहात से प्रमोद यादव, रायबरेली की बात करें तो यहां से विजेंद्र का नाम आ रहा है जिलाध्यक्ष। चित्रकूट में अनुज सिंह को कमान दी गई है। मुरादाबाद में जयबीर सिंह होंगे अब नए जिलाध्यक्ष। सुल्तानपुर से पृथ्वीपाल, श्रावस्ती से सरबजीत और झांसी से महेश कश्यप। तो कुल मिलाकर नौ जिलों में सपा के नए जिलाध्यक्ष बनाए गए हैं। रुख करते हैं अनुभव शुक्ला का, फोन लाइन पर जुड़ गए हमारे साथ। अनुभव, संगठन में फेरबदल हुआ है, क्या वजह है? क्या पहले से ही ये लंबित था, किया जाना था या फौरन ये फैसला लिया गया है?
देखिए ऐसा कोरोना जब शुरू हुआ उससे पहले कई जिलों के जिला अध्यक्ष, महानगर अध्यक्ष समाजवादी पार्टी ने नियुक्त किए थे, लेकिन कई जिलों में बचे हुए थे और उसके बाद फिर कोरोना काल आ गया और तमाम जो गतिविधियां थी वो रुक गई। लेकिन अनलॉक शुरू होने के साथ साथ अब गतिविधियां शुरू हो गई हैं पार्टी की और अब जो नौ जिले और महानगर के जो अध्यक्ष थे उनकी नियुक्ति की आज घोषणा की गई है। और खासतौर से ये देखा गया है कि जातीय समीकरणों का जो बैलेंस है वो बना रहा है। इन नियुक्तियों में खासतौर से देखने को मिल रहा है कि जो जो कास्ट इक्विजिशन है जिले के हिसाब से वो बैलेंस रहा है, इस हिसाब से वहां पर नियुक्तियां की गई हैं।
वाकई जिलों के हिसाब से यहाँ पर नियुक्तियां हुई हैं और ये जिले रह गए थे जहां पर अध्यक्ष का चुनाव होना था, रखा जाना था उनको, और अब कुल मिलाकर नौ ये जिले हैं, उसकी लिस्ट सामने आ चुकी है। हम दिखा रहे हैं आपको जिलाध्यक्ष पद पर इन लोगों को नियुक्त किया गया है। किन बातों का ध्यान रखा है, किस तरह के समीकरणों का भी ध्यान रखा हुआ दिखाई दे रहा है इस पूरी लिस्ट में अनुभव?
देखिए, अब एक महत्वपूर्ण चीज तो ये है कि जिस तरीके से ये पूरा कोरोना का काल रहा और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने जिस तरीके से अपील की थी कि मदद करनी है लोगों की, उसका एक फीडबैक लिया कि किस जिले में कौन से लोग काम कर रहे हैं और हमारे जो सोर्स है उनका साफ तौर पर कहना है कि इनमें से कुछ जिलों में जो पहले नाम तय थे उसमें जरूर बदलाव हुआ है, या तो उस फीडबैक के बाद हुआ है या फिर जिस तरीके से उनकी एक्टिविटी इस दौरान जिले में रही है। कोशिश पार्टी की तरफ से यही की गई है, क्योंकि अब देखिए दो हज़ार बाईस में इलेक्शन होना है और ऐसे में जो जिला अध्यक्ष है पार्टी का उसकी भूमिका काफी महत्वपूर्ण हो जाती है। इसीलिए ये देखा गया है कि किस जिले में किस व्यक्ति को या फिर किस नेता को वहां पर जिले की कमान दी जाए।
जी बिल्कुल, और उस सब बातों का ध्यान रखते हुए अब फाइनली ये लिस्ट सामने आ गई है। नौ जिलाध्यक्ष समाजवादी पार्टी ने बनाए हैं। शुक्रिया अनुभव अपडेट के लिए। आगे बढ़ते हैं। Uttar Pradesh में गोवंश की रक्षा और गोकशी की घटनाओं से जुड़े अपराध पर लगाम लगाने के लिए योगी सरकार ने कानून को और सख्त कर दिया है। कैबिनेट ने गोवध निवारण संशोधन अध्यादेश दो हज़ार बीस को मंजूरी दे दी है, जिसके बाद यूपी में गोवंश को नुकसान पहुंचाने या फिर हत्या करने का अपराध अब गैर जमानती हो गया है।
प्रदेश में गोकशी पर सख्ती से रोक लगाने के लिए योगी सरकार ने Uttar Pradesh गोवध निवारण अधिनियम में संशोधन कर दिया है। मंगलवार को हुई यूपी कैबिनेट की बैठक में गोवंश कानून को और सख्त बनाने के लिए कैबिनेट ने संशोधन अध्यादेश दो हज़ार बीस को मंजूरी दे दी है। संशोधन के बाद गोकशी की सजा को दस साल कर दिया गया है, जबकि पहले सात साल की सजा का प्रावधान था। इसके अलावा गोकशी के दोषी के लिए जुर्माने की रकम बढ़ाकर पांच लाख कर दी गई है, जबकि पहले इस कानून में तीन लाख तक के जुर्माने का प्रावधान था। जबकि गोवंश का अंगभंग करने पर एक लाख रुपए जुर्माना और एक साल तक की जेल का प्रावधान होगा। इसके अलावा गो तस्करी पर दोषी से ही गोवंश की देखरेख के लिए एक साल तक भरण पोषण की वसूली की जाएगी।
इस अधिनियम में नया जो अध्यादेश लाना है उसमें मैक्सिमम जो पनिशमेंट है वो दस साल तक कर दी गई है, पहले सात साल तक की ही थी। मैक्सिमम जो दंड है पाँच लाख रुपए तक बढ़ाकर कर दिया गया है। इसमें यह भी व्यवस्था की गई है कि यदि किसी गौ संपदा को हानि पहुंचाई जाती है तो उस पर भी कार्रवाई की जा सकती है।
कैबिनेट में गोवध निवारण अधिनियम में बदलाव का संत समाज ने भी स्वागत किया है और गो संरक्षण के लिए कानून को और प्रभावी बनाने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आभार प्रकट किया है।
ये बहुत ही सुंदर स्वागत योग्य हमारे Uttar Pradesh के यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी महाराज ने निर्णय लिया है। एक संत ही गाय और संत की पीड़ा को समझ सकता है और यह निर्णय बहुत पहले ले लेना चाहिए था।
गोवंश और उनकी सुरक्षा शुरू से ही योगी सरकार की प्राथमिकताओं में शामिल रही है, जिसे लेकर पहले भी सरकार की तरफ से कई योजनाओं की शुरुआत की जा चुकी है। लेकिन अब सरकार ने कानून में संशोधन कर गोवंश के बचाव के लिए बड़ा कदम उठाया है। Bureau report, A B P Ganga.
आगे बढ़ते हैं, बड़ी खबर, लखनऊ में सीएम हेल्पलाइन के नौ लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इस वक्त की बड़ी खबर, लखनऊ में आज कुल मिलाकर बाईस कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। जी आर पी के चार जवान भी कोरोना संक्रमित मिले। और बड़ी खबर इस वक्त जो आ रही है, कुल मिलाकर लखनऊ में आज बाईस लोग कोरोना पॉजिटिव आए हैं, जिनमें जी आर पी के चार जवान शामिल हैं। इतना ही नहीं, जो हेल्पलाइन नंबर है सीएम हेल्पलाइन, उससे जुड़े हुए नौ लोगों की रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव आई है।
उधर फिल्म अभिनेता सोनू सूद के बाद अब प्रवासी मजदूरों को घर पहुंचाने के लिए महानायक अमिताभ बच्चन भी मैदान में आ चुके हैं। उन्होंने मुंबई में फंसे मजदूरों को विमान के जरिए उनके घर भेजने की कवायद शुरू की है।
हैं मुंबई में फंसे हुए थे, वहां इनका काम।
अमिताभ बच्चन की ओर से मजदूरों की घर वापसी के लिए छह विशेष विमान चलवाए गए, जिनमें से एक विमान एक सौ चौहत्तर यात्रियों को लेकर आज वाराणसी के बाबतपुर हवाई अड्डे पर पहुंचा। मुंबई से वाराणसी पहुंचने के बाद एयरपोर्ट पर ही सभी यात्रियों की थर्मल स्क्रीनिंग की गई और सभी यात्रियों के हाथों पर क्वारंटीन की मुहर लगाकर रवाना किया गया। अमिताभ बच्चन ने मुंबई में फंसे लोगों को घर भेजने के लिए दस और ग्यारह जून को छह विशेष विमानों का इंतजाम किया है और हर विमान में एक सौ अस्सी यात्री सवार होकर अपने गृह राज्य तक पहुंचाए जा रहे हैं।
प्रयागराज एयरपोर्ट पर उतरे हैं। प्रयागराज और आसपास।
तो मुंबई में फंसे हुए लोगों के लिए अब अमिताभ बच्चन मैदान में आए हैं और उन्होंने चार्टर्ड विमान अरेंज किए हैं उन लोगों के लिए। एक सौ चौहत्तर लोग मुंबई से विमान से वाराणसी पहुंचे। सभी लोगों की एयरपोर्ट पर थर्मल स्क्रीनिंग की गई। प्रवासियों को घर पहुंचाने में अब अमिताभ बच्चन ने भी मदद की शुरुआत की है। लगातार लोगों को उनके घर, उनके गृह राज्य पहुंचाया जा रहा है।
ट्रेन के लिए हम लोगों ने फॉर्म भरा था श्रमिक ट्रेन ट्रेन की, मगर वो नहीं हुआ तो अमिताभ जी ने फ्लाइट से भेजा, एक पैसा नहीं लगा, फ्री में भेजा है।
हम दो तीन महीने से लॉकडाउन में फंसे हुए थे मुंबई में, बहुत परेशान हो गए, मतलब वहाँ पे रोजी रोटी सब ये हो गई थी, मतलब पानी वगैरह सब बंद हो गया था।
जी। जी।
हम सैलून का काम करते हैं, हमारा सैलून है, तो बंद हो गया सब, वर्कर लोग सब भाग गए।
जी।
पहले मैं अकेला था वहाँ पे, परेशान था। तो मालूम पड़ा अमिताभ बच्चन जी मतलब ब, बस चलवा रहे थे, बाद में बस कैंसिल हो गया, फिर ट्रेन का कैंसिल हुआ, फिर बोले नहीं भेजना है हमारे यूपी के लोग लोगों को, तो ये अपना प्लेन प्लेन चला दिया मतलब।
जी।
तो अभी हम लोग सात आठ लोग मतलब आए हुए मतलब एक ही परिवार के।
इधर प्रयागराज में भी मुंबई से इंडिगो की एक फ्लाइट आई जिसमें प्रवासी मजदूर थे और घर पहुंचने वाले प्रवासी एयरपोर्ट पर पहुंचकर काफी खुश नजर आ रहे थे। हर कोई अमिताभ बच्चन को दिल से दुआएं दे रहा था, कोई उनकी सलामती और कोई लंबी उम्र की कामना करता दिखाई दे रहा था, तो कोई उनको सुपर हीरो और रियल हीरो कह रहा था। दरअसल अमिताभ बच्चन ने मुंबई की दो संस्थाओं हाजी अली ट्रस्ट और माहिम दरगाह ट्रस्ट के जरिए तकरीबन डेढ़ हजार लोगों को यूपी के चार शहरों तक प्लेन से भेजने की शुरुआत की।
को मैसेज आया हमारे मोबाइल में कि माहिम ट्रस्ट और हाजी अली ट्रस्ट और श्री अमिताभ बच्चन जी यूपी यूपी भेज रहे हैं। तो हमने भागा दौड़ी करके वहाँ पे पता लगाया तो हमारी मेहनत सफल हुई और हमको जो है माहिम ट्रस्ट और हाजी अली ट्रस्ट और श्री अमिताभ बच्चन जी ने मिल के हमको बॉम्बे से मुंबई, मुंबई से यूपी भेजा है आपके शहर प्रयागराज में, इलाहाबाद, और मैं बिनकी का रहने वाला हूँ। उन्होंने अमिताभ बच्चन जी ने दो सौ आदमी लोग को भेजा है और उन्होंने पूरी व्यवस्था कराई, सबका टिकट कराया जी, पैसे कुछ नहीं लगे, सब फ्री हुआ, सारे पैसे ट्रस्ट ने और अमिताभ बच्चन जी ने भरे।
पैसा तो नहीं लगा?
अगली खबर फतेहपुर से है, जहां सड़क हादसे में एक युवक की मौत के बाद नाराज गांव वालों ने सड़क को खोद डाला। घटना फतेहपुर के गाजीपुर थाना क्षेत्र की है, जहां एक तेज रफ्तार ट्रक ने पैदल जा रहे एक युवक को कुचल दिया। इसमें युवक की मौके पर मौत हो गई, लेकिन इस घटना से नाराज स्थानीय लोगों ने प्रदर्शन के नाम पर जे सी बी से सड़क को खोद डाला। काफी देर तक सड़क पर जाम लगा रहा। बाद में मौके पर पहुंची पुलिस ने लोगों को समझा बुझाकर इस जाम को खुलवाया। तो ये तस्वीरें आप देखिए, लोग इतने नाराज हो गए कि उन्होंने सड़क को ही तोड़ डाला। बकायदा जे सी बी लगाकर उस सड़क को खोद दिया लोगों ने। पुलिस वहां पर पहुंची, लोगों को समझाया बुझाया और उसके बाद जाकर ये जाम खुलवाया। एक युवक की मौत पर ये लोग हंगामा कर रहे थे, जिसके बाद जे सी बी से पूरी सड़क को ही इन्होंने खोद डाला। आगे बढ़ते हैं, बड़ी खबर, मऊ में सरेआम चाकूबाजी की वारदात हुई है। हमले में चार लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। एक शख्स की पीठ में चाकू फंस जाने की खबर है। डॉक्टर्स कह रहे हैं चाकू निकालने की कोशिश जारी है। मऊ के सराय लखनसी इलाके की यह घटना है, जहां पर एक शख्स की पीठ में चाकू फंस गया। चाकूबाजी हुई, लड़ाई लोगों के बीच में हुई, लेकिन एक युवक की पीठ के अंदर यह चाकू फंस गया जाके, जिसे डॉक्टर्स निकालने की कोशिश कर रहे हैं। मऊ के सराय लखनसी इलाके की यह घटना है, जहां पर लोगों में चाकूबाजी हुई है। सरेआम ये सनसनीखेज वारदात हुई है, जिसके बाद चार लोग गंभीर रूप से घायल हैं और एक शख्स की पीठ में ये चाकू फंस गया है, जिसे डॉक्टर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। खबरों में आगे बढ़ते हैं। एक और पूरे देश में कोरोना संक्रमण बढ़ता जा रहा है और प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री तक सभी लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग रखने की अपील कर रहे हैं। वहीं कुछ लोग सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाते दिख रहे हैं। ऐसा ही नजारा देखने को मिला मथुरा वृंदावन नगर निगम के कार्यालय में, जहां मनोनीत पार्षदों के शपथ ग्रहण समारोह में सोशल डिस्टेंसिंग की जमकर धज्जियां उड़ी। भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ भाजपा विधायक पूरन प्रकाश और मेयर मुकेश आर्य बंधु समेत पार्षद सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाते नजर आए। दस पार्षदों का शपथ ग्रहण समारोह था। सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ता पहुंचे और पार्षदों को माला दुपट्टा पहनाकर उनका स्वागत किया। इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग को वो भूल गए।
आप खुद तस्वीरें देखिए और अंदाजा लगाइए कि कैसे यहां पर तमाम पार्षद और कार्यकर्ता इस शपथ ग्रहण समारोह में पहुंचे और कहीं भी सोशल डिस्टेंसिंग का उन्होंने ध्यान नहीं रखा।
हमने जो टीका लगवाई है वो बिल्कुल ठीक लगवाई थी, सोशल डिस्टेंसिंग के लिए ही ऐसे कार्य किया गया है, लेकिन कुछ लोग कार्यकर्ता लोग ज़्यादा तादाद में आ गए थे तो वो घुस आए अंदर और सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखा गया है। ऐसी कोई बात नहीं है कि उसमें कोई ज़्यादा मारा मारी हुई है, ऐसा कोई बात नहीं।
यहाँ रुक रहे एक ब्रेक के लिए, खबरें अभी और भी हैं, आप बने रहिए हमारे साथ।
मैडम, ये तो जादू की छड़ी है। <laughs>